हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास नाइन्थ जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी वर्कशीट assessment worksheet 13 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 29 January 2022। तो आज की वर्कशीट में टोटल 10 क्वेश्चन है आपके पास, 20 मार्क्स की आपकी ये वर्कशीट है। स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग के दो क्वेश्चन आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिए हैं। तो फर्स्ट है आपके पास equal chord of a circle subtends dash angle at the centre. तो जब दो कॉर्ड्स इक्वल होती हैं तो उन पे जो सेंटर पे एंगल बनता है वो क्या होता है, वो भी हमारा इक्वल होता है। ये थ्योरम है जो हमने चैप्टर नंबर 10 में की हुई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the perpendicular from the centre of a circle to a chord dash the chord. अगर आप एक सेंटर से यहाँ पर कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डालते हैं तो वो क्या करती है, वो उस कॉर्ड को बाइसेक्ट करती है। तो दूसरे का आंसर आ जाएगा bisect the chord. Clear. Next है आपके पास the angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by it any point on the remaining part of the circle. Straight true और फॉल्स, आपको ट्रू और फॉल्स बताना है। तो कह रहा है जो एंगल, आपको याद होगा हमने एक ऐसी फिगर वाले क्वेश्चंस किए थे जिसमें ये वाला एंगल, ये वाला जो एंगल था नीचे वाला, ये इसका डबल होता है, किया था ना ये थ्योरम। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट हमारे पास ट्रू है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question number 4, ABCD is a cyclic quadrilateral whose diagonal intersect at point E. ABCD एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। देखो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल वो क्वाड्रिलेटरल होता है जिसकी अपोजिट एंगल्स का सम जो है वो 180 डिग्री का होता है, ठीक है। आगे आपसे कह रहा है if angle DBC is equal to 70 degree and angle BAC is equal to 30 degree, find angle BCD। दो एंगल दे रखे हैं, तीसरा आपको निकालना है। करेंगे कैसे? सबसे पहली बात तो एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हम ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो मैंने इसको यहाँ पर नाम दे दिया है ए बी सी और डी। तो इसमें जब मैंने डायगोनल्स बनाए यहाँ पर, तो मुझे दो एंगल्स कौन कौन से दे रखे हैं, एक एंगल DBC दे रखा है, वो मुझे यहाँ पर 70 डिग्री दे रखा है, तो DBC ये वाला एंगल मुझे 70 डिग्री दे रखा है। उसके बाद एक मुझे यहाँ दे रखा है BAC, वो 30 डिग्री दे रखा है, तो BAC कितना है, 30 डिग्री है। तो ये वाला एंगल BAC, ये वाला एंगल 30 दे रखा है। फाइंड मुझको यहाँ पर क्या करना है, ये मेरे को गिवन था यहाँ पर, तो फाइंड मुझे यहाँ पर क्या करना है, BCD मुझे फाइंड करना है, BCD ये पूरा एंगल मुझे फाइंड करना है, पूरा एंगल, ठीक है। सबसे पहली बात तो आप ये वाला एंगल देखिए, ये वाला एंगल 30 डिग्री होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर angle on same segment, same segment पे ये दोनों एंगल। तो मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ कि जो मेरा एंगल है BAC वो किसके बराबर होगा, एंगल BDC के बराबर होगा, is equal to 30 degree. Reason में क्या लिखूंगी, एंगल ऑन सेम सेगमेंट, ठीक है। अब आप बात कीजिए सिर्फ इस ट्रायंगल की, इन ट्रायंगल BDC, तो आप देख लो इसमें तीन एंगल है, एक ये वाला एंगल है जिसको मैं इस टाइम पे शेड कर रहा हूँ, एक ये वाला एंगल है जिसको आप शेड किया, और एक ये वाला एंगल है। तीनों एंगल्स का सम मिला के 180 होगा। इसका मतलब कौन कौन से एंगल हो गए, एक हो गया एंगल BDC, एक हो गया एंगल डी बी सी और एक हो गया एंगल बी सी डी। इन तीनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री। एंगल डी आपको पता है 30 डिग्री है, बी आपको पता है 70 डिग्री है, है ना। तो ये वाला आपको पता है 30 डिग्री आपने अभी निकाला, ये 70 आपको गिवन था, ये आपको फाइंड करना है बी सी डी, बराबर का 180 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा 100 प्लस का angle B C D is equals to में 180 डिग्री, ठीक है। तो एंगल बी सी डी यहाँ पर कितना आ जाएगा, 180 माइनस का 100 डिग्री। तो बी सी डी आपके पास कितना आ गया यहाँ पर, वो आ गया आपके पास 80 डिग्री। आपको यही फाइंड करना था क्वेश्चन में, क्लियर। नेक्स्ट करते हैं, कह रहा है construct an equilateral triangle of side 6.5 centimetre. आपको एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाना है जिसकी साइड होगी 6.5 सेंटीमीटर। इक्विलेटरल ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसकी सारी साइड्स इक्वल होती है, है ना। तो पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर रफ फिगर बना लेते हैं। रफ फिगर बनानी बहुत ज़रूरी है यहाँ पर। तो एक ट्रायंगल नॉर्मली मैंने फ्री हैंड से ड्रॉ किया बिना स्केल के, नॉर्मली पेंसिल से। तो ये भी 6.5 है, ये भी 6.5 है, ये भी 6.5 है। अब बनाते हैं मेन फिगर। सबसे पहले आप एक लाइन ड्रॉ करो बी सी, जो कि आपकी 6.5 सेंटीमीटर की होगी, ठीक है। अब आप अपने कंपास को खोल लीजिए 6.5 सेंटीमीटर का, एक बार खोलिएगा फिर बंद मत कीजिएगा उसे, ठीक है। कंपास खुल गया। कंपास खोलने के बाद बी पे कंपास का पॉइंट रखिए, एक आर्क लगा दीजिए। सी पे कंपास का पॉइंट रखिए, एक आर्क लगा दीजिए। दोनों ही आर्क 6.5 की लगनी चाहिए, ठीक है ना। अब इसको इस कटिंग पॉइंट से ज्वाइन कर दीजिए और इसको भी इस कटिंग पॉइंट से ज्वाइन कर दीजिए। इसको नाम दे दीजिए ए, यहाँ लिख दीजिए 6.5 सेंटीमीटर, यहाँ भी लिख दीजिए 6.5 centimetre. Clear question number 5। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे। Construct an angle of 15 degree with the help of ruler and compass. 15 degree का एक एंगल बनाना है रूलर और कंपास की मदद से। मेरे साथ साथ ड्रॉ कीजिएगा ताकि आसानी से ड्रॉ हो जाए। सबसे पहले आपको एक लाइन ड्रॉ करनी है, कितने भी सेंटीमीटर की ड्रॉ कर लीजिए। सेकेंड स्टेप आपको क्या करना है, कंपास खोलना है, कितनी भी रेडियस का खोल लीजिए, पर खोलने के बाद बंद मत कीजिएगा, ठीक है। खोल लिया। अब यहाँ पर कंपास का पॉइंट रखो, इसको नाम दे दो ए और बी। ए पे कंपास का पॉइंट रखो और एक ऐसा सेमी सर्कल बना दो, ठीक है। अब यहाँ पर इसको नाम दे दो सी, यहाँ कंपास का पॉइंट रखो, सी पर एक आर्क लगा दो। ये जो फर्स्ट आर्क लगी है ना, ये आपकी 60 डिग्री की आर्क लगी है, इसको ज्वाइन कर दो। ये जो एंगल बना है ये 60 डिग्री का बना है, क्लियर है यहाँ तक। इसको नाम दे दो डी। अब आप अपना कंपास खोलो सी डी के जितना, सी और डी जितना भी आपका है, सी डी यहाँ पर रख के यहाँ तक इतना कंपास खोलो, एक आर्क यहाँ पर लगाओ, सी पे रख के एक आर्क डी पे रख के लगाओ, कटिंग पॉइंट से इसको ज्वाइन कर दो। ये बना आपका 30 डिग्री। इसको बोलते हैं बाइसेक्ट करना। 60 का आधा किया तो क्या हो जाएगा 30, ठीक है। इस वाले जो कटिंग पॉइंट आए इसको नाम दे दो ई। अब ई और सी के जितना अपना कंपास खोलो, ई और सी के जितना खोलना है आप कंपास, आपको खुल गया कंपास। ई पे कंपास का पॉइंट रखो एक आर्क, सी पे कंपास का पॉइंट रखो एक आर्क, यहाँ से इसको ज्वाइन कर दो। ये जो मैंने डॉटेड लाइन वाला बनाया ना, ये मेरा बनाया है एक्चुअल में 15 डिग्री का एंगल, 30 का आधा 15, जैसे 60 का आधा किया मैंने 30, उसी तरीके से 30 का आधा कर दिया 15 डिग्री आ गया। स्टेप बाय स्टेप बनाओगे तो पूरा बिल्कुल एकदम सही बनेगा।
क्लियर? चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। कह रहा है match column A to column B in correct order. Matching दे रखी है। टू कॉन्ग्रुएंट सर्कल्स हैव, दो कॉन्ग्रुएंट सर्कल्स की क्या होती है, इक्वल रेडियाई होती है, क्योंकि वो दोनों कॉन्ग्रुएंट है। Angle in the same segment of a circle are equal, ये अभी हम ऊपर भी करके आए हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में। ठीक है, मैचिंग हो गई, आसान थी। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। कह रहा है construct a triangle ABC in which BC is seven centimetre, angle B is seventy five degree, AB plus AC is thirteen centimetre. ये आपका चैप्टर नंबर इलेवन का क्वेश्चन है कंस्ट्रक्शन का। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप करना जैसे जैसे मैं बताती रहूंगी। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पर देखो, सबसे पहले आपको बीसी दे रखा है तो आप एक लाइन ड्रॉ कर लो बीसी सेवन सेंटीमीटर की। ठीक है, और आपको कह रहा था कि जो आपका एंगल बी है वो सेवेंटी फाइव डिग्री का एंगल है, तो सेवेंटी फाइव डिग्री का एक एंगल बना लो। बनाओगे कैसे, देखो फिर यहाँ पर कंपास का पॉइंट रखो, कितने भी सेंटीमीटर का खोल लो कंपास, और यहाँ से एक सेमी सर्कल बनाओ। अब यहाँ पर कंपास का पॉइंट रखो, इस वाले पॉइंट पे ई नाम दे दो उसे, चलो एक आर्क यहाँ लगाओ और एक आर्क यहाँ लगाओ, मतलब यहाँ पर ई पे रख के पहली आर्क लगाई, पहली आर्क पे रख के दूसरी आर्क लगाई। ठीक है, देन पहली आर्क पे रख के एक आर्क ऊपर लगाई, दूसरी आर्क पे रख के एक आर्क ऊपर लगाई, ये बन गया आपका 90 डिग्री का एंगल कंपास से। बट मुझे 75 चाहिए, तो देखो ये जो डॉटेड वाला ये 90 है और जो ये फर्स्ट आर्क है ये वाली, ये 60 डिग्री अभी हमने जाना था, तो 90 और 60 के बीच में ही तो कहीं 30 डिग्री होगा, होगा नहीं होगा, तो बस यहीं पर ही हम 30 बना देते हैं। कैसे, यहाँ पर जिसको मैं डी नाम दे रही हूँ और इसको मैं एफ नाम दे रही हूँ, तो डी और एफ जितना अपना कंपास खोलो, डी पे रखो एक आर्क लगाओ, एफ पे रखो एक आर्क लगाओ, और इसको यहाँ से ज्वाइन कर दो ऐसे, ये बन गया आपका 75 डिग्री का एंगल। क्लियर है यहाँ तक? 75 डिग्री का एंगल कैसे बनाया, कंपास से ही बनाना है। अब आपको क्या करना है, जो ये एंगल आपने बनाया इसको नाम दे दो एक्स यहाँ पर। अब आपको क्वेश्चन में दे रखा था कि जो आपके पास ए बी है, ए बी प्लस ए सी जो है वो आपके पास कितनी है, थर्टीन सेंटीमीटर है। तो अब आप अपना थर्टीन सेंटीमीटर का जरा कंपास खोलो स्केल से मेजर करके। अब बी पे रखो कंपास का पॉइंट और यहाँ पर थर्टीन सेंटीमीटर की आर्क लगा दो। ठीक है, इस कटिंग पॉइंट को मैंने वाई नाम दे दिया। क्लियर है, और इस वाई को मैंने, अच्छा आपको ए बी सी ट्रायंगल बनाना है, हाँ इस वाई को मैंने सी से ज्वाइन कर दिया। अगला स्टेप ये, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बनाना, पहले 75 डिग्री का एंगल बनाना, देन थर्टीन डिग्री की आर्क, आर्क लगाना और उसको सी से ज्वाइन कर देना कटिंग पॉइंट को। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आपके पास यहाँ पर एक एंगल बन गया है, कौन सा एंगल, देखो ये वाला एंगल जो बना ये।
जब आपने वाई और सी को ज्वाइन कर दिया तो आपके पास एक एंगल बन गया यहाँ पर, ठीक है, ये वाला एंगल हमारा बन गया। अब जो ये वाला एंगल है ना और जो यहाँ पर एंगल बनेगा ये इक्वल होगा। आप क्या करो, यहाँ पर दोनों पे एक एक जगह पे सेमी सर्कल ड्रॉ कर लो पहले, हो गए ड्रॉ। अब यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक का कंपास खोल लो और यहाँ पर रख के क्या कर दो, एक आर्क लगा दो। आई रिपीट, पहले यहाँ पर दोनों सेमी सर्कल्स बना दो, वाई वाले पे और सी वाले पे। देन ये जहाँ पर मैंने दो ब्लू डॉट लगाए हैं वहां तक का कंपास खोलो और इस वाली डॉट पे कंपास रख के क्या कर दो, आर्क लगा दो। अब इस कटिंग पॉइंट से क्या करो, इस लाइन को ऐसे ज्वाइन कर दो। जो ये वाला कटिंग पॉइंट आपका आया है ना, ये ये आपका आया ए, ये ट्रायंगल बन गया आपका ए बी सी। हाईलाइट कर दूं इसको ब्लू पेन से पूरे को, ट्रायंगल ए बी सी को। ये है आपके पास triangle A B C, required triangle जो आपको चाहिए। क्लियर है? स्टेप बाय स्टेप करना, कहीं भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लेना। नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 9। कह रहा है construct a triangle P Q R in which Q R is 6 centimetre, angle Q is 60 degree and P R minus Q R, यहाँ माइनस है, इज इक्वल टू 2 सेंटीमीटर। ठीक है, तो वही स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं ट्रायंगल को। कैसे बनाएंगे देखो, ये क्वेश्चन नंबर 8 था आई थिंक आपके पास, ये क्वेश्चन नंबर 8 है आपके पास। ठीक है, अब हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 9 अपना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमसे कह रहा था जो हमको क्यू आर है वो दे रखी है, तो सबसे पहले हम क्यू आर ही ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पर। तो एक क्यू आर हमने यहाँ पर ड्रॉ कर ली, थोड़ा ऊपर ड्रॉ करते हैं क्योंकि ये फिगर माइनस, इसमें माइनस है ना, तो ये फिगर नीचे बनेगी थोड़ी सी। तो ये मेरा क्यू आर हो गया 6 सेंटीमीटर का। पहला स्टेप तो यही है। अब क्यू पे क्या करना है, हमको एक 60 डिग्री का एंगल बनाना है। तो यहाँ पर मैंने क्यू पे क्या किया, सेमी सर्कल ड्रॉ किया जैसे करते हैं, कितने भी कम रेडियस खोल लो कंपास उसका, देन एक आर्क लगाई और ये मेरा 60 डिग्री का एक एंगल बन गया। इसको मैंने नाम दे दिया यहाँ पर एक्स। क्लियर है? तो इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि जो आपका एक्स क्यू आर है वो 60 डिग्री का एंगल है। ठीक है, अब इसको क्या करो, आप इसी को ही नीचे तक एक्सटेंड कर लो इसी लाइन को, और यहाँ पर नाम दे दो टी, कुछ भी नाम दे सकते हो, आपकी मर्जी है। ठीक है, यहाँ तक। अब आपको क्या करना है, 2 सेंटीमीटर का कंपास खोलना है, क्योंकि आपको क्वेश्चन में दे रखा है P R minus Q R 2 centimetre है। 2 सेंटीमीटर का कंपास खोलिए। इस बार आप आर्क ऊपर नहीं लगाएंगे, इस बार आप आर्क नीचे लगाएंगे। 2 सेंटीमीटर का कंपास खोलिए, क्यू पे रखिए कंपास का पॉइंट और 2 सेंटीमीटर की आर्क लगा दीजिए। क्लियर हो गया यहाँ तक? तो इसका मतलब इसको नाम दे दो कुछ भी एस। इसका मतलब मैं ये कह सकती हूँ आपकी क्यू एस आ गई है 2 सेंटीमीटर। ठीक है, इस वाले कटिंग पॉइंट से इसको ज्वाइन कर दीजिए आर को।
अब आपको क्या करना है, आर तक ज्वाइन हो गया। अब एस आर का क्या करना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर मतलब क्या होता है, हाफ से ज़्यादा खोलना। तो एस आर जितना भी है आप मेजर कर लो या फिर अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा भी आइडिया लेके कंपास को इस लाइन से आधे से ज़्यादा खोल लो। मान लो इसका आधा इतना है तो इतना खोल लो, ठीक है ना। खुल गया कंपास आप लोगों का हाफ से ज़्यादा। एस पे रखो, एक आर्क ऊपर लगा दो और एक आर्क नीचे लगा दो। आर पे रखो, एक आर्क ऊपर लगा दो, एक आर्क नीचे लगा दो, और इनको क्या कर दो, दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दो। मैं डॉटेड लाइन से नहीं बना रही क्योंकि आपको समझ में नहीं आएगा, आप इसको डॉटेड लाइन से दिखा दीजिएगा, ठीक है। यहाँ तक बन गया। आप इसको कुछ भी नाम दे सकते हैं, आपकी मर्जी है। इस आर को मैंने ए नाम दे दिया, इसको मैंने बी नाम दे दिया, ठीक है। इसको कटिंग पॉइंट्स को जहाँ इसने ज्वाइन किया इसको पी नाम दिया है मैंने, बस। अब ये जो पी है ना, इसको इस आर से ज्वाइन कर दो। आपको पी क्यू आर ट्राइंगल बनाना था, ये रहा आपका वो P Q R triangle, clear है। तो इसमें माइनस था इसलिए हमने इसको नीचे की साइड बनाया है, जब प्लस होता है तो हम ऊपर की साइड ही आर्क लगाते हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना, स्टेप बाय स्टेप बनाना, कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे आ गए। कह रहे हैं two equal chord A B and C D of a circle with centre O when produce meet at point E as shown in the figure, show that B E is equals to D E and A E is equal to C E. देखो यहाँ पर फिगर दे रखी है, कह रहे दो इक्वल कॉर्ड्स हैं ए बी और सी डी, दोनों इक्वल कॉर्ड्स हैं और इनका सेंटर है ओ, ठीक है। जब आपने इन्हें आगे एक्सटेंड किया ना दोनों कॉर्ड्स को, तो ये ई पॉइंट पे आके मिल रहे हैं, जैसे कि आप फिगर में देख सकते हैं। आपको क्या प्रूव करना है यहाँ पर, क्या शो करना है, आपको ये शो करना है कि जो बी ई है, ये जो सर्कल के बाहर है, ये डी ई के बराबर है, और जो ए ई है पूरी वाली जो है, ठीक है, वो किसके बराबर है आपके पास, सी ई के बराबर है। क्लियर है, करें शुरू यहाँ पर। तो सबसे पहली बात तो आपको यहाँ पर क्या दे रखा है क्वेश्चन में, गिवन है आपके पास दो कॉर्ड्स इक्वल है, इसका मतलब ए बी जो है वो सी डी के बराबर है, ये आपको यहाँ पर गिवन है A B is equal to C D, ठीक है। आपको यहाँ पर प्रूफ क्या करना है, प्रूव आपको करना है कि जो बी ई है वो डी ई के बराबर है एक तो, और क्या प्रूफ करना है, और प्रूफ करना है जो ए ई है वो सी ई के बराबर है। एक बार देख लेते हैं, यही प्रूफ करना है, हम्म ठीक है। अब आपने यहाँ पर देखो, यहाँ पर खुद से ये डॉटेड लाइन वाली है, इसका मतलब ये कंस्ट्रक्शन हुई हुई है, तो वो चीज़ हम यहाँ पर लिख देते हैं कि हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्ट क्या किया है। हमने क्या किया, ज्वाइन कर दिया किसको, ओ ई को, और यहाँ पर ड्रॉ कर लिया हमने ओ एल जो कि परपेंडिकुलर है ए बी के, और ओ एम जो कि परपेंडिकुलर है सी डी के। मैं भी आपको फिगर में दिखाती हूँ, देखो ओ एल ये परपेंडिकुलर है ए बी के और ओ एम परपेंडिकुलर है सी डी के, और ओ ई को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अब हम बात करते हैं एक इस वाले ट्रायंगल की और एक इस वाले ट्रायंगल की, दो ट्रायंगल बन रहे हैं, इन दोनों को हम कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते हैं। तो कैसे करेंगे, सबसे पहली बात देखो तो इन ट्रायंगल आपके पास in triangle O L E and triangle O M E, दो ट्रायंगल है, तीन चीज़ें मुझको यहाँ पर चाहिए। तीन चीज़ों में से क्या क्या मुझको यहाँ पर मिल रहा है। एक तो देखो ओ एल जो है वो ओ एम के बराबर होगा, क्यों? क्योंकि इक्वल कॉर्ड्स जो है वो सेंटर से इक्वल होती हैं, डिस्टेंस उनका इक्वल होता है। ए बी और सी डी इक्वल कॉर्ड्स है ना, तो इनका सेंटर से जो डिस्टेंस है ना वो इक्वल होगा। तो एक तो मुझे यही मिल गया कि ओ एल जो है वो ओ एम के बराबर है, ठीक है। रीजन में मैं यहाँ पर लिखूंगी equal chords are at equal distance from the centre, ठीक है। एक दोनों परपेंडिकुलर डाला था तो दोनों एंगल 90 डिग्री के होंगे, तो ओ एल ई जो है वो बराबर होगा ओ एम ई के, यहाँ पर लिख दिया 90 डिग्री, ठीक है। एक में दोनों में ओ ई वाली जो लाइन है वो कॉमन है, तो यहाँ लिख दिया कॉमन। इसका मतलब जो ट्रायंगल मेरा ओ एल ई है वो कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गया ट्रायंगल ओ एम ई के। आर एच एस से हुआ क्योंकि इसमें एक 90 डिग्री और उसके सामने वाला हाइपोटेन्यूज भी मेरा इक्वल है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इससे एक चीज़ निकल के आ गई, जब ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो मैं ये कह सकती हूँ कि जो मेरा एल ई है वो एम ई के बराबर होगा सी पी सी टी से। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिख दी कि एल ई जो है वो एम ई के बराबर होगा, ब्रैकेट में लिख दिया यहाँ पर सी पी सी टी। अब एक चीज़ मुझे पता है कि जो ए बी है वो सी डी के बराबर है। मैंने क्या किया, इन दोनों को ही हाफ कर लिया, ए बी का भी हाफ कर दिया और मैंने यहाँ पर सी डी का भी हाफ कर दिया। देखो जब आप पूरे ए बी का हाफ करोगे या तो ए एल आएगी या एल बी आएगी, उसी तरीके से जब आप सी डी का हाफ करोगे या तो सी एम आएगी या एम डी आएगी, है ना। तो एक चीज़ यहाँ लिख लेते हैं, जब इन दोनों का हाफ किया मैंने तो यहाँ पर मेरा क्या आ गया, एक तो एल बी या बी एम या फिर एम डी या फिर डी एम। इसको मैंने अपने यहाँ पर क्या किया, ये अपनी इक्वेशन वन मान लो, अभी आगे काम आने वाली, इसे इक्वेशन टू मान लो, ठीक है। अब आप क्या करो, सब्ट्रैक्ट कर दो, सब्ट्रैक्ट इक्वेशन टू फ्रॉम वन। तो वन वाली थी एल ई, ये पूरी वाली है, इसमें से इतना पार्ट हटा दोगे तो बी ई तो बचेगा। उसी तरीके से एम ई, इस पूरे में से ये वाला पार्ट हटा दोगे एम डी, तो डी ई तो बचेगा, है ना। तो वही चीज़ मैं यहाँ लिख रही हूँ, एल ई माइनस का बी एल करेंगे, एम एल माइनस का डी एम करेंगे, तो इसका मतलब बी ई जो है वो बराबर आ गया डी ई के। एक पार्ट तो प्रूव हो गया जो हमें प्रूव करना था, ठीक है। अब अगेन दोबारा हम क्या करते हैं, ए बी को क्या करते हैं, सी डी के बराबर लिखते हैं, क्योंकि वो इक्वल ही है ए बी सी डी के। अब अब की बार यहाँ पर देखो, हमें पता है बी ई जो है वो डी ई के बराबर है, ये हम प्रूव कर चुके हैं, ठीक है ना। तो यहाँ लिख देती हूँ बी ई बराबर का डी ई, इसको मैंने अपनी इक्वेशन थ्री मान लिया।
ठीक है, अब मैंने क्या किया यहाँ पर, ये वाली जो मेरी इक्वेशन थी ए बी जो है, अब मैंने इसमें इसको ऐड कर दिया A B plus B E और C D plus D E. तो देखो आप ध्यान से फिगर में ए बी में जब आप बी ई जोड़ोगे तो ए ई आ जाएगा और सी डी में जब डी ई जोड़ोगे तो पूरा सी ई आ जाएगा। तो यहाँ पर आ गया आपके पास ए ई और यहाँ पर आपके पास आ गया सी ई। यही तो प्रूफ करना था, हो गया, हेंस प्रूफ्ड। क्लियर। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर टेन। थोड़ा सा मुश्किल था लेकिन हाँ स्टेप बाय स्टेप समझोगे तो बहुत आसान हो जाएगा। उसके बाद कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लेना। वर्कशीट कंप्लीट इसी के साथ, नेक्स्ट वर्कशीट नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.